नमस्कार, स्वागत है आपका पंजाब केसरी टीवी में। मैं हूं आपके साथ प्रियंका शर्मा। आज national cancer awareness day है, तो अगर आप अपनी सेहत को लेकर अवेयर हैं तो यह खबर आपके लिए है। जी हाँ, आजकल की बिजी लाइफस्टाइल और भागदौड़ भरी ज़िंदगी में हम अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख पाते हैं और हम कई बीमारियों का शिकार हो जाते हैं और हम जिस बीमारी से जूझ रहे होते हैं उसका हमें कई बार पता नहीं चल पाता है वक्त रहते। और बीमारियों की इस लिस्ट में एक बीमारी का नाम है कैंसर, जो आजकल कम उम्र के लोगों में भी होता जा रहा है। आज हम बात करेंगे बाउल कैंसर या कॉलन कैंसर के बारे में और जानेंगे क्या इसके लक्षण होते हैं, किस कारण से ये होता है और आपको इस कैंसर में क्या सेफ्टी रखनी चाहिए। यह कैंसर तब होता है जब रेक्टम, कॉलन या बड़ी आंत के आसपास की कोशिकाएं अनियंत्रित तरीके से बढ़ने लगती हैं। तो आइए जानते हैं कैसे ये कैंसर आपकी हड्डियों को बर्बाद कर सकता है। बाउल कैंसर को आंत का कैंसर भी कहा जाता है। दुनिया भर में यह तीसरा सबसे ज़्यादा होने वाला कैंसर है। इस बीमारी की शुरुआत आंतों की अंदरूनी परत से होती है और धीरे-धीरे यह समस्या बढ़कर शरीर के अन्य अंगों में पहुंच सकती है। साल 2020 में 1.9 मिलियन से ज़्यादा बाउल कैंसर के नए मामले दर्ज किए गए थे। इसके क्या लक्षण हैं वो भी हम आपको बताते चलें। कैंसर रिसर्च यूके ने इन तीन सेंसेशन की ओर इशारा किया जिससे यह पता लगाया जा सकता है कि कैंसर आपकी हड्डियों में फैल चुका है। इसमें शामिल है थकान होना, बीमार महसूस होना, बार-बार प्यास लगना। कैंसर या ट्यूमर जब आपकी हड्डियों में फैलता है तो इससे हड्डियां डैमेज या काफ़ी कमज़ोर होना, हड्डियों में काफ़ी ज़्यादा दर्द भी होना, आगे चलकर फैक्टर के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। बाउल कैंसर के क्या कारण हो सकते हैं वो भी हम आपको बताते चलें। 10 में से 9 लोग 60 की उम्र में बाउल कैंसर की समस्या का सामना करते हैं। प्रोसेस्ड फूड की अधिक मात्रा डाइट में शामिल करने से बचें। लो फाइबर डाइट लेने से भी बाउल कैंसर का खतरा बढ़ता है। मोटापे के शिकार लोग शराब, सिगरेट आदि का सेवन करने से बचें। परिवार में पहले से ही बाउल कैंसर की हिस्ट्री है तो भी इसके होने का खतरा ज़्यादा हो जाता है। इसको कैसे कम किया जा सकता है वो भी हम आपको बताते चलें। रेड और प्रोसेस्ड मीट का सेवन ना करें, डाइट में फाइबर युक्त चीज़ों को शामिल करें, हेल्दी वेट को मेंटेन रखें, रोजाना वर्कआउट करें और हाइड्रेट रहें। शराब और सिगरेट का सेवन बिल्कुल भी ना करें। फिलहाल के लिए आज इतना ही। देखते रहिए पंजाब केसरी टीवी। नमस्कार।